नमस्कार प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश के एकमात्र और सबसे विश्वसनीय platform UP board Hindi medium Vidyakul पर। मैं हूं आपका अपना ऋषि सर और आज बात करने वाले हैं आपकी परीक्षा के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पत्र लेखन पर। बेटा छह नंबर का सवाल और इन तीन टॉपिक्स पर आपके जो पत्र आते हैं उनको कैसे लिखना है, अगर आपको वो पता चल गया तो ये छह नंबर आपकी झोली में। पत्र लेखन में एक भी नंबर नहीं कटता है, ये आयोग ने भी बता दिया है कि भाई पत्र लेखन आप कैसे भी करोगे, अगर फॉर्मेट सही है, कंटेंट सही है तो आपका छह का पांच नहीं होगा। और एक बात जो आप सबको पता होनी चाहिए कि बेटा सारे विषयों में जब आप फेल हो जाते हो तो आपको कंपार्टमेंट देने का मौका मिलता है, लेकिन अगर आप हिंदी में फेल हो जाते हो तो सभी विषयों में आपको फेल माना जाता है। अब तीन चार महीने की जो आपकी लड़ाई बची है उसमें आपको इस विषय पर भी फोकस करना है, क्योंकि हम सबको पता है कि हम साल भर अपने major subjects physics, chemistry, mathematics आदि पर मेहनत करते हैं, हिंदी को कहीं ना कहीं हम कम तवज्जो देते हैं, लेकिन अब जरूरी है क्योंकि अगर आपका नंबर इस पेपर में कम हुआ तो आपके पूरे मार्कशीट की ऐसी की तैसी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप सभी अपने साथियों को बुला लो, सबको मैसेज कर दो कि ऋषि सर आ गए हैं क्लास लेने के लिए। और क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है पत्र लेखन की। मैंने सोचा है कि जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके हैं जैसे पत्र लेखन, निबंध, उन पर आपको बहुत छोटे छोटे टाइम लिमिट में पांच मिनट सात मिनट में आपको बस सारे पत्रों के बारे में बता दूं, जिससे आपके दस पंद्रह नंबर के जो प्रश्न हैं वे बस एक दो मिनट के तैयारी में बहुत अच्छे से तैयार हो जाएं। दूसरा, टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, इसका विशेष ख्याल रखना है। तो पत्र लेखन में बेटा सबसे पहले हम बात करेंगे कि पत्र हमें किन-किन प्रकार के परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो अगर आप ध्यान से देखो तो हमारे तीन प्रकार के पत्र पूछे जाते हैं, नियुक्ति आवेदन पत्र, बैंक से किसी व्यवसाय के लिए ऋण प्राप्त करने का आवेदन पत्र, अपने नगर या गांव की सफाई हेतु संबंधित अधिकारी को प्रार्थना पत्र। आपकी परीक्षा में पिछले पांच छह सालों में केवल यही तीन प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं पत्र में, और आपके सिलेबस में भी या मॉडल पेपर में भी यही तीन प्रकार के प्रश्न दिखाई पड़ते हैं। या तो आप नौकरी के लिए आवेदन करने जा रहे हो, या तो आप किसी ऋण के लिए या पढ़ाई के लिए बैंक से पैसा मांग रहे हो, और या फिर आप अपने गांव में फैले प्रदूषण के लिए, क्षेत्र में फैले प्रदूषण के लिए संबंधित अधिकारी को लिख रहे हो प्रार्थना पत्र। अब समस्या ये आती है कि गुरुजी पढ़ तो लेते हैं, लिखे कैसे, कपिया में समझ में नहीं आता है कैसे लिखें। तो गुरुजी ने तुम्हारे लिए परेशानी सरल कर दी है, लेकिन उसके पहले दो तीन चीजें जान लेना बहुत अनिवार्य है। अगर आपको एक अच्छा पत्र लिखना है तो उसमें ये चार बातें जो आपको ध्यान रखनी है वो बहुत जरूरी हैं। क्या जरूरी है? पत्र किसको लिखना है, पत्र किसको लिखना है, अर्थात तुम्हारा संबंधित अधिकारी कौन होगा, संबंधित अधिकारी कौन होगा। जैसे नियुक्ति के लिए लिख रहे हो तो किसको लिखना है, अगर तुम सफ़ाई के लिए लिख रहे हो तो किसको लिखना है? बैंक के ऋण के लिए लिख रहे हो तो किसको लिखना है? अब नियुक्ति वाले में बैंक मैनेजर लिख दोगे, सफ़ाई में प्रधानाचार्य लिख दोगे और क्या कहते हैं, नियुक्ति में तुम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लिख दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। तो आपको पहले किसको लिखना है यह ध्यान रखना है। दूसरी बात, आपको विषय ज़रूर लिखना है, विषय ज़रूर लिखना है और विषय लिख करके इसको अंडरलाइन कर देना है कि भैया किस लिए लिख रहे हो, किस लिए प्रार्थना पत्र लिख रहे हो, किस लिए, क्योंकि इससे क्या होगा, दो बातें होंगी। पहले तो आपके पत्र की क्लियरिटी होगी कि भैया किसके लिए लिखा जा रहा है, पूरा पत्र पढ़ने से पहले बहुत स्पष्ट होगा कि किसके लिए लिखा जा रहा है, यह बहुत ज़रूरी है। और एग्जामिनर देखेगा तो उसको भी समझ में आ जाएगा कि भैया इन तीनों में से कौन सा लिखा है इस बच्चे ने, विषय से ही क्लियर हो जाएगा। तीसरा जो सबसे ज़रूरी पॉइंट है कि जब आप टेक्स्ट लिखते हो, विषय के बाद में जब आप शुरू करते हो, शुरुआत में आप संबोधन का चिन्ह लगाते हो कि नहीं लगाते हो। जैसे कुछ लोग महोदय लिखते हैं, कुछ लोग श्रीमान लिखते हैं। देखो बेटा, ये बहुत ज़रूरी होता है। ये इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि ये एक फॉर्मेट है। आप औपचारिक पत्र, ऑफिशियल लेटर लिख रहे हो, चाचा मामा को नहीं लिख रहे हो, अधिकारी को लिख रहे हो, तो आप महोदय लिख रहे हो, महोदया लिख रहे हो, श्रीमान लिख रहे हो, जो भी आप लिख रहे हो वो बहुत स्पष्ट होना चाहिए। और चौथी और सबसे अंतिम बात कि आप क्या लिख रहे हो वो आपका तैयार होना चाहिए। जो आपका कथ्य है कि आप किस संबंध में लिख रहे हो, संबंधित अधिकारी को किस बारे में आपको बताना है, नियुक्ति के बारे में, और वो बहुत संक्षिप्त में, कम शब्दों में और बहुत व्यवस्थित रूप में लिखा होना चाहिए। आपको एक और बात, एक बोनस पॉइंट बता के जा रहा हूँ कि अपना नाम नहीं लिखना है, अपने नाम के जगह एक्स वाई जेड लिख देना, रूम नंबर लिख देना पते के जगह पर, यह बहुत ज़रूरी है। नाम और रोल नंबर लिखना हमारी प्रथा रही है, यूपी बोर्ड के सारे बच्चे लिखते हैं तो आप भी लिखोगे। तो ये तो हमारे हो गए कि अच्छा पत्र लिखने के लिए चार बातें जो बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन गुरुजी ये चार बातें भी जान लें तो लिखेंगे कैसे, तो उसके लिए तुम्हारे ऋषि सर है ना। ये देखो, इस तरह तुम अपना नियुक्ति पत्र लिखोगे। तेरहवां क्वेश्चन जो तुम्हारा होता है वो तुम्हारा पत्र का होता है। अब मान लो नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आ गया, नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आ गया तो क्या करोगे? नियुक्ति हेतु अगर आवेदन पत्र आ गया बेटा तो तुम सबसे पहले प्रश्नोत्तर संख्या तेरह डालोगे और इसे अंडरलाइन करोगे, फिर इधर एड्रेस डालोगे, पता यहाँ लिख दोगे, पता देखो फॉर्मेट यही रहेगा। तुम एक चीज ध्यान रखना, तुम अपने स्कूल में छुट्टी लेने के लिए पत्र नहीं लिख रहे हो कि टू द प्रिंसिपल, ये नहीं लिख रहे हो, ये नौकरी के लिए है। इसमें जो फॉलो किया जा रहे वाला प्रोसीजर है वो ऐसा ही है। सबसे ऊपर पता रहेगा, इधर तुम्हारा दिनांक रहेगा और फिर तुम लिखोगे सेवा में, यहाँ पर लिखोगे उस संबंधित अधिकारी के बारे में जिसे तुम लिख रहे हो, संबंधित अधिकारी यहाँ पर लिखा जाएगा। और फिर सबसे इंपॉर्टेंट विषय, जैसे देखो अगर मैं विषय की बात करूँ तो मैंने ब्लैक पेन से विषय लिख दिया, विद्यालय में लिपिक के लिए रिक्त पद हेतु नियुक्ति हेतु। अब हमारे टीचर को, मुझे, सबको पता चल गया कि भैया लिपिक के पद की नियुक्ति के लिए मैं आवेदन कर रहा हूँ। उसके बाद आप आ जाओगे अपने टेक्स्ट पर, महोदय आप उसका संबोधन करोगे, उसका आप करोगे संबोधन, फिर कहोगे आज के समाचार पत्र हिंदुस्तान में प्रकाशित विज्ञापन के माध्यम से मुझे ज्ञात हुआ कि आपके विद्यालय कॉलेज में लिपिक का पद रिक्त है, मैं इस पद पर सेवा देने के लिए इच्छुक हूँ। इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, इसका स्क्रीनशॉट ले लो मेरे बच्चे, और अपने सभी साथियों को बता दो कि ये क्लास चल रही है, उनको भी लाभ मिल जाए। और जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ये ध्यान रखना। आपके विद्यालय कॉलेज में लिपिक का पद, आप अपनी परेशानी बताओगे। उसके बाद क्योंकि आप नौकरी के लिए आवेदन पत्र कर रहे हो इसलिए आपको अपने परीक्षा की डिटेल लिखना जरूरी है। अब इसमें कुछ भी लिख देना, सबको पता है कि तुम इंटर में हो तो ग्रेजुएशन नहीं होगा, लिख देना क्योंकि एक प्रारूप है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ऐसे ही अगले पेज पर कार्य का अनुभव लिखोगे, लिख देना कि मैंने यहां यहां कार्य किया है, क्योंकि एक्सपीरियंस भी हो जरूरी होता है। उसके बाद संलग्नक में बता दोगे कि मैंने बीए, इंटर, टेंथ और टंका डिप्लोमा के अंक पत्र लगाए हैं, इनको देख लीजिएगा। फिर भवदीय में अपना नाम लिख दोगे, रूल नंबर लिख दोगे और अपना पता लिख दोगे। ये तुम्हारा नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र है। नियुक्ति हेतु ध्यान रखना, नियुक्ति के सारे आवेदन पत्र ऐसे ही लिखे जाएँगे बेटा, कोई बदलाव इनमें नहीं होगा। अगला क्या है तुम्हारा? अगला है तुम्हारा बेटा, अगला तुम्हारा है व्यवसाय के लिए ऋण प्राप्त करने के लिए। अब देखना, परीक्षा भवन लखनऊ मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि तुम्हारी परीक्षा परीक्षा भवन से संबंधित होती है। सेवा में क्षेत्रीय प्रबंधक महोदय, इलाहाबाद बैंक, मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश, जो भी है। विषय कुटीर उद्योग प्रारंभ करने के लिए ऋण प्राप्ति के लिए, विषय आपका स्पष्ट हो गया। दिनांक यहां रहेगा। प्रारूप जरूर ध्यान रखना, प्रारूप का बेटा दो नंबर होता है। अगर प्रारूप तुम्हारे छह नंबर में दो नंबर प्रारूप का है, प्रारूप से दो नंबर, चार नंबर तुम्हारे लेखन से, ध्यान रखना इस बात का। उसके बाद आप आ जाते हो, महोदय सविनय निवेदन है कि मैंने बीए पास करके मैं बेरोजगार हूँ, मैंने आईटीआई फिटर ट्रेड में डिप्लोमा किया है और मुझे नौकरी व्यवसाय करना है, पैसा नहीं है तो पैसा दे दो, चुका दूँगा, हो गया। और एक बात, अपनी भाषा में लिखना है, कॉपी कैट मत बनो, अपने आप को एज्यूम कर लेना कि भैया तुम कुटीर उद्योग शुरू करने जा रहे हो, कैसे पैसा मांगोगे, नहीं है दे दो, बस इतना ही तो कहना है। किससे कहना है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, और क्या कहना है ये इंपॉर्टेंट है, बस ये दोनों चीज सोच लेना। अगला बेटा क्या है, अगला तुम्हारा है अपने नगर या गाँव की सफ़ाई है तो संबंधित अधिकारी को प्रार्थना पत्र।
तुम्हारे गाँव में जैसे इस समय प्रयागराज में बाढ़ आई हुई है, ठीक है, बाढ़ जब बीत जाएगी तो जहाँ बाढ़ आई थी वहाँ कचरा हो जाएगा, बीमारियाँ फैलेंगी, तो वहाँ रहने वाला कोई व्यक्ति अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या संबंधित अधिकारी नगर पालिका अध्यक्ष को बताना चाहता है कि यहाँ पर भैया बीमारी फैल रही है, उसका निदान करवाना है। तो सबसे पहले तो सेवा में किसको लिखना है, जिलाधिकारी को, चिकित्सा अधिकारी को, नगर स्वास्थ्य अधिकारी को, तुम चुन लेना, जिसका भी नाम यहाँ पर होगा उसका नाम यहाँ लिख देना, उधर दिनांक लिख देना, वो ठीक है। विषय जल जमाव व गंदगी के कारण फैलने वाले संक्रमण के संबंध में, इसको आप स्पष्ट रूप से लिख देना। फिर आप आ जाओगे, महोदय मैं आपका ध्यान वाराणसी नगरी में फैलने वाले संक्रमण की आशंका की ओर आकृष्ट करना चाहता हूँ, खींचना चाहता हूँ, बहुत परेशानी है, बीमारी फैल रही है, हमें बचा लो, अगर नहीं बचाओगे तो बीमार हो जाएँगे और रोगों के फैलने का अवसर ही न मिले, इसलिए जल्दी से इसका निदान हो जाए। धन्यवाद, भवदीय एक्स वाई जेड। अब इसका तुम्हें ध्यान रखना है। तो मैंने तुम्हें बता दिया इन सारे पत्रों के बारे में। ये तीन प्रकार के पत्र ही तुम्हारे परीक्षाओं में आते हैं और बेटा ये तुम्हारे छह नंबर तुम्हारे पक्के करके जाते हैं। इन तीन प्रकार के पत्रों को ध्यान रखना है, इस क्लास को अपने सभी साथियों के साथ शेयर करना है। मेरा प्यार हमेशा तुम्हारे साथ है। कमेंट करके बताओ और किस टॉपिक पे तुम्हें क्लास चाहिए और ये क्लास कैसी लगी। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बने रहो हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।